तो दोस्तों इस 5G फ़ोन में 16 जीबी का रैम है, 120 रिफ्रेश रेट का डिस्प्ले है, 128 जीबी का स्टोरेज है और तो और फ़ोन का प्राइस सिर्फ और सिर्फ साढ़े बारह हज़ार रुपये है। चलिए अनबॉक्सिंग करते हुए मैं आप लोगों को फ़ोन के बारे में बता देता हूँ।
ओके, तो इसका बॉक्स दोस्तों काफ़ी बड़ा है, बॉक्स में शायद बहुत कुछ होगा। और यहाँ पर जो है शेर का लोगो दिया हुआ है, यहाँ पर लावा लिखा हुआ है। चलिए इसको ओपन करके देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर एक फोटो फ्रेम में कुछ तो है, जी हाँ, इसमें KINGOF5G लिखा हुआ है, proudlyindian, और ऊपर जो है लावा है, lava blaze pro 5G। ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब थ्री डी फोटो है। सो और पीछे की तरफ कुछ इस तरीके का इसका डिजाइन है, इसको हम बाद में देखेंगे। और ये रहा अपना फोन का बॉक्स, इसको भी हम लोग बाहर निकल लेते हैं। तो ये रहा फोन का box, lava blaze pro 5G लिखा हुआ है ऊपर की तरफ। यहाँ पर आठ जी बी प्लस आठ जी बी का रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज है, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। बॉक्स के पीछे की तरफ फोन के स्पेक्स के बारे में बताया गया है, क्या क्या मिलता है फोन में। इसको ओपन करके देखते हैं, मैं आप लोगों को बाद में बता दूंगा क्या क्या इस फोन में मिलता है। ओके, तो बॉक्स में शायद से एक कवर है, जी हाँ, इसमें एक कवर है। कवर का अलावा मुझे सिम ट्रे तो यहाँ पर नहीं दिखा। और ये रहा अपना डिवाइस, इसको हम बाद में देखेंगे। एक टाइप सी डाटा केबल है और ये रहा इसका चार्जिंग एडेप्टर जो कि 33 वाट का है और ये type C to type C है। और सबसे लास्ट में बॉक्स में एक सिम इजेक्टर टूल भी है। ओहो भाई, फास्ट इंप्रेशन में फोन का लुक तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और बैक साइड की डिजाइन आप थोड़ा सा नोटिस करेंगे तो ये थोड़ा सा ग्लॉसी टाइप का लग रहा है, बट ये ग्लॉसी नहीं है, matte finish glass back design है। यहाँ पर लावा 5G लिखा है, ये एक 5G फ़ोन है और KINGOF5G। जी हाँ, यहाँ पर डुअल रियर कैमरा मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल का जो है मेन कैमरा है और यहाँ पर एक एलईडी लाइट भी है। साइड का फ्रेम शायद से प्लास्टिक का होगा और यहाँ पर जो पावर बटन है वो उसके ऊपर ही फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। वॉल्यूम बटन यहाँ पर साइड में ही है। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे है, इसको ओपन करके देखते हैं इसमें हम क्या-क्या डाल सकते हैं। हाइब्रिड सिम स्लॉट है या फिर, अ, डेडिकेटेड सिम स्लॉट दिया गया है। ओके, तो इसमें डेडिकेटेड सिम स्लॉट दिया गया है, आप एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं। नीचे की तरफ थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो जैक, एक माइक और एक टाइप सी पोर्ट और स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाता है। फ़ोन जो है काफ़ी मोटा नहीं है, काफ़ी स्लिम नहीं है, मेरे हिसाब से तो एकदम ठीक ठाक है। और एक चीज़ जो है फ़ोन आपका हाथ से स्लिप नहीं करेगा बिकॉज बैक साइड में मैट फिनिश डिजाइन है। डिस्प्ले के बारे में अगर बात किया जाए तो डिस्प्ले भी दोस्तों इस फोन का काफ़ी ज़बरदस्त है। इसमें दोस्तों सिक्स पॉइंट सेवन इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी रिफ्रेश रेट का। जी हाँ, ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, तो अब इसमें गेमिंग भी काफ़ी अच्छी तरीके से कर पाएंगे। और उसी के साथ यहाँ पर एक पंच होल में फ्रंट सेल्फी कैमरा भी दिया गया है आठ मेगापिक्सल का। सो इसका कैमरा भी थोड़ा सा हम लोग टेस्ट करके देख लेते हैं अभी। हम्म, आप लोगों को दिख रहा होगा, फिलहाल तो कैमरा अच्छा लग रहा है भाई। पोर्ट्रेट मोड में लेकर देखते हैं। फास्ट इंप्रेशन में दोस्तों फोटो देखने में मुझे सही लग रहा है और प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो फोटो में काफ़ी ज़्यादा क्लियरिटी है। और ये वाला भी फोटो, जैसे कि ये वाला फोटो देख रहे हैं आप, ये मैं बैक कैमरे से क्लिक किया था और फोटो में भी काफ़ी अच्छा क्लियरिटी है। और by the way back side में फिफ्टी मेगापिक्सल का कैमरा है, मैं आप लोगों को पहले ही बताया था। जैसे कि ये वाला भी फोटो मैं बैक कैमरे से लिया था और फोटो में आप जैसे कि देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्लियरिटी है। एंड अगर मैं आप लोगों को और कुछ फोटोज़ दिखाऊं, जैसे कि ये वाला फोटो ये मैं, अ, फ्रंट कैमरे से लिया था ऐसा नॉर्मल मोड में। और इस फोटो को भी देखिए, ये भी फ्रंट कैमरे से क्लिक करा हुआ फोटो है by the way portrait mode में।
और फ़ोटो जो है काफ़ी अच्छा और काफ़ी शानदार आया है, जैसे कि आप देख रहे हो मेरा होठ जो है वो एकदम मतलब कौन सा कलर है, पिंक, हाँ वो कर दिया है, एकदम सही लग रहा है भाई देखने में। तो बस मैं कुछ एक दो फोटो क्लिक किया था और भी अच्छे से टेस्ट करेंगे। और यहाँ पर एक मुझे प्रॉब्लम लगा, प्रॉब्लम मतलब सॉफ्टवेयर का मतलब इशू बोल सकते हो। जैसे मैं इस फोटो को डिलीट करता हूँ, देखिएगा आप डिलीट कर दिया। अब जैसे मैं यहाँ पर चेंज करता हूँ, देखिए अब चेंज नहीं हो रहा है, ये देखिए अब थोड़ी देर बाद चेंज होगा, ये देखिए अभी चेंज हुआ। तो ये मुझे थोड़ा सा दिक्कत लगा। अब पता नहीं कंपनी इसको अपडेट करेगा या फिर नहीं, अपडेट आएगा तो हो सकता है ये वर्क फिक्स हो जाए।
प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो इस फ़ोन का कैमरा सच में काफ़ी अच्छा है, मुझे काफ़ी पसंद आया। और इस फ़ोन की बैक कैमरे से आप अप टू टू के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, मतलब टू के वीडियो रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन है।
बाकी कैमरा और एक वीडियो में और अच्छे से टेस्ट करेंगे, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। और आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और अब बात करते हैं रैम रोम के बारे में और प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों eight G B plus eight G B का रैम मिल जाएगा, यानी कि इसमें सिक्सटीन जी बी का रैम मिल जाएगा। आप इसको बढ़ा घटा भी सकते हो, जैसे कि यहाँ पर आप फोर जी बी कर सकते हो, सिक्स जी बी कर सकते हो और एट जी बी कर सकते हो। तो मैं सबसे हाई मतलब बूस्ट कर रखा हूँ। और यहाँ पर आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज भी मिल जाता है। और इसमें प्रोसेसर जो है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स जीरो टू जीरो का चिपसेट है। और ये वाला चिपसेट दोस्तों काफ़ी अच्छा और काफ़ी पावरफुल भी है, मतलब चार लाख से ऊपर इसका एंटूटू स्कोर है। सो आप गेमिंग भी काफ़ी अच्छी तरीके से कर सकते हो। पबजी भी डाउनलोड किया था और इसको भी प्ले किया था, अभी भी प्ले करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ थोड़ा सा खेल कर। भाई अभी तक तो सब कुछ सही है, फ़ोन तो गर्म नहीं हुआ है, लेकिन हाँ थोड़ा सा गर्म तो होगा ही। बॉट मारेंगे सिर्फ, क्योंकि मैं खुद बॉट हूँ तो कोई रियल बंदा तो आएगा नहीं। किधर से मार दिया भाई मेरे को, चलो जो भी है। लेकिन भाई इसमें गेम तो काफ़ी अच्छे से प्ले हो गया और इसका जो स्पीड है भाई सच में मैं आपको बता रहा हूँ, फ़ोन का जो स्पीड है, मैं लावा का मेरे पास बहुत सारा फ़ोन आया है, लेकिन इस रेंज के अंदर मतलब बारह हज़ार से साढ़े बारह हज़ार रेंज के अंदर ऐसा फ़ोन और वन ट्वेंटी रिफ्रेश रेट वाला display, eight G B RAM और उसी के साथ फाइव जी फ़ोन, लिटरली काफ़ी अच्छा फ़ोन है। अगर आपका भी बजट साढ़े बारह हज़ार या फिर तेरह हज़ार भी हो सकता है, अगर हो तो आप इस फ़ोन को डेफिनेटली लीजिए। इंडियन ब्रांड है और काफ़ी अच्छा फ़ोन है। मैं खुद मतलब कुछ दिन से यूज़ करके मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं आया है, ऐसा हैंग भी नहीं किया है। जो दिक्कत था एक ये फ़ोटो डिलीट करने के समय थोड़ा सा दिक्कत हुआ था, वो मैं आप लोगों को बता दिया। बाय द वे इसमें पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है और जो है थर्टी थ्री वाट का चार्जिंग को ये सपोर्ट करता है। सो बैटरी बैकअप भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। फिलहाल फोर्टी टू परसेंट बैटरी है मेरा और फ़ोन को अनबॉक्सिंग करने के बाद मैं एक बार भी फ़ोन को चार्ज किया नहीं है। और तो और इसमें क्लीन एंड्रॉइड थर्टीन भी है और ये ऑटोमेटिक कॉल भी रिकॉर्डिंग करता है। आप कॉल रिकॉर्डिंग करने के समय अनाउंस करता है या फिर नहीं, ये तो चेक नहीं किया है, चेक करना पड़ेगा आपको। अगर चाहिए तो आप कमेंट कर देना, मैं आप लोगों के लिए और एक वीडियो बना दूंगा अच्छे से। और तो और अगर आप इस फ़ोन को लेते हैं तो आपको बॉक्स में एक ऐसा कार्ड मिलेगा। इस कार्ड से क्या होगा कि आपका फ़ोन बाई चांस अगर ख़राब हो जाता है, मतलब होगा तो नहीं, बाई चांस अगर हो जाता है तो इस कार्ड में आप नंबर है, इसको उसको फ़ोन करके आपका फ़ोन जो है आप घर में रिपेयर कर सकते हैं। देखिए लास्ट में मैं एक ही चीज़ कहूँगा, अगर आपका बजट 11 से बारह हज़ार रेंज के अंदर है और आप अगर 5G फ़ोन ढूंढ रहे हैं, रैम ज़्यादा चाहिए, थोड़ा बहुत गेमिंग भी करना चाहते हो, कैमरा भी थोड़ा सा अच्छा चाहिए, तो आप बिल्कुल इस फ़ोन को ले सकते हैं। इंडियन ब्रांड अभी काफ़ी अच्छा हो रखा है, मतलब हो रहा है। सो इस फ़ोन को आप डेफिनेटली ले सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगा और एक वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए और मैं इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, भूल जाता हूँ ना।